नमस्कार। Twin one unconditional love spiritual love and light channel पर मैं उषा किरण पॉल आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे healing abilities के बारे में, जो ट्विन सोल्स के पास ऑटोमेटिकली बाय बर्थ होती हैं और टाइम टू टाइम रिवील होती हैं। और इन एबिलिटीज़ के बारे में जो ये ट्विन सोल कह लो, वॉन्डरर कह लो, स्पेशल सोल कह लो, वो जानते भी नहीं हैं। यहाँ मैं एक चीज़ क्लियर करना चाहूँगी कि मैं ये टर्म्स यूज़ करती हूँ कि स्पेशल सोल, वॉन्डरर, लेकिन लेकिन हम सभी एक ही हैं, हम अलग नहीं हैं। सिर्फ इन टर्म्स को यूज़ करने का रीज़न ये है कि इनकी लाइफ थोड़ी सी डिफरेंट होती है, थोड़ी सी क्या बहुत ज़्यादा डिफरेंट होती है, बहुत टफ लाइफ होती है। और फिज़िकली के साथ साथ जैसे कुछ की लाइफ में फ़िज़िकल चैलेंजेस ज़्यादा होते हैं और कुछ की लाइफ में मेंटल चैलेंजेस ज़्यादा होते हैं, कुछ की लाइफ में इमोशनल चैलेंजेस ज़्यादा होते हैं। ये जो वेरिएशन होता है वो आपके सोल कॉन्ट्रैक्ट के अकॉर्डिंग होता है और इन्हीं चैलेंजेस की वजह से जो हमारी लाइफ है वो बहुत ज़्यादा टफ होती है और बाकियों से थोड़ी डिफरेंट साउंड करती है, या मैं कहूँ कि बाकियों के मुकाबले हमें लगता है कि हमारे साथ ही ऐसा क्यों हो रहा है। लेकिन जब हम ये जान जाते हैं कि हमारे साथ ही ऐसा क्यों हो रहा है और उसकी पॉजिटिविटी हमें पता चल जाती है, पॉजिटिव साइड हमें पता चल जाती है, तो हम सब, हम उन सभी लोगों को थैंक्स देते हैं और उन सभी लोगों के थैंकफुल होते हैं जिन्होंने भी हमारी इस लाइफ को प्रॉब्लम से प्रॉब्लमेटिक बनाने के लिए और हमें फेस करना पड़ा उस प्रॉब्लमेटिक लाइफ को, हमें उन प्रॉब्लम्स की वजह से याद आया, हमारे मन में क्वेश्चंस उठे और उन क्वेश्चंस के आंसर्स हमने ढूंढे। मीन्स जो भी हमारी लाइफ में बाकियों से थोड़ा सा डिफरेंट होता है तो हम क्वेश्चंस ढूंढते हैं, हम बाकियों जैसे क्यों नहीं हैं, और जब हम क्वेश्चन करते हैं तो हमें आंसर मिलते हैं। और ये इसी वजह से होता है कि ये अगर ना हो हमारी लाइफ में तो हम क्वेश्चन ना करें, क्वेश्चन ना करें तो आंसर ना मिले। इसी वजह से ये टर्म्स मैं यूज़ करती हूँ और इसका और कोई रीज़न नहीं है।
तो ये जो स्पेशल एबिलिटीज़ हमारे अंदर होती हैं और हमें पता नहीं होता है, ये बाय बर्थ होती हैं, लेकिन टाइम टू टाइम ये बूम करके मीन्स तेज़ी से सामने आने लग जाती हैं। जैसे जैसे हम अपनी लाइफ में ग्रो करते हैं वैसे वैसे हमारी ये जो एबिलिटीज़ हैं वो अनलॉक होनी स्टार्ट हो जाती हैं। जैसे कि आ, मैं जो आज का एक्सपीरियंस शेयर कर रही हूँ वो एक्सपीरियंस मैं पहले भी शेयर कर चुकी हूँ, लेकिन आज की कॉन्शियसनेस में और पहले की कॉन्शियसनेस में थोड़ा सा डिफरेंट है। पहले मुझे सिर्फ इतना मालूम था कि हाँ ये मेरे साथ होता है, लेकिन रीज़न नहीं पता था क्यों होता है। आ, बहुत टाइम के बाद थोड़ा सा रीज़न ये पता चला कि ये healing ability है, लेकिन आज मुझे और ज़्यादा कॉन्शियसनेस इस healing ability से लेकर मिली है, वो मैं आपके साथ दोबारा से शेयर करना चाह रही हूँ करंट कॉन्शियसनेस के साथ। मेरे साथ आफ्टर मैरिज न्यू एक्सपीरियंस क्या हुआ कि जब भी भी मैं पानी को हाथ लगाती थी तो मुझे करंट लगता था, जबकि शादी से पहले मेरे साथ ऐसा नहीं था। लेकिन ऐसा क्या हुआ जो शादी के बाद मेरे साथ ये चीज़ होने लगी कि मैंने जैसे ही पानी को, डायरेक्ट पानी को किसी बर्तन में रखा तो नहीं, लेकिन जैसे ही मैंने पानी को हाथ लगाया तो मुझे एक ना अलग करंट फील होता था और बाकायदा उतना तेज़ होता था वो कि जैसे मैंने किसी बिजली के तार को छू दिया हो। आ, मुझे ऐसे लगा शायद उस नलके में कुछ ऐसा है, आ, कहीं से वायर टच है जो मुझे करंट लग रहा है, और जबकि उसमें प्लास्टिक का टॉप था। लेकिन बाद में पता चला कि ऐसा कुछ नहीं है, बाकी सबने टच किया किसी को कुछ नहीं होता था, लेकिन मैं टच करती थी तो मुझे उसमें छूने से, पानी को छूने से ही करंट लगता था। रीज़न मैं इतने सालों से ढूंढ रही थी कि ऐसा क्यों हुआ, क्यों मेरे साथ ऐसा होता है, आज भी हो जाता है। अब मैं जानती हूँ कि ऐसा क्यों होता है। क्यों? क्योंकि आप जिस एलिमेंट से बने हुए हो और अगर आपका उस एलिमेंट का बैलेंस नहीं है तो ऑब्वियस सी बात है कि आप रिएक्ट करोगे ही करोगे। तो healing abilities में सभी के अंदर एक जैसी एबिलिटीज़ नहीं होती, डिफरेंट डिफरेंट होती हैं और उसी के अकॉर्डिंग आप अपनी इन healing abilities को यूज़ कर पाते हो।
जैसे मैस्कुलाइन और फेमिनाइन एनर्जी अगर आपकी बैलेंस नहीं है तो आपकी हीलिंग सही से नहीं हो पाएगी और आप उन सब चीज़ों को टच करने पर रिएक्ट करेगी आपकी बॉडी, क्योंकि अंदर की जो एनर्जी है वो पुल कर रही है इस वजह से। और जब भी भी मैं मैस्कुलाइन एनर्जी में ज़्यादा मूव करती हूँ तो मुझे ये करंट ज़्यादा फील होता है। और जब मैं फेमिनाइन एनर्जी में ज़्यादा मूव करती हूँ या फेमिनाइन एनर्जी ज़्यादा हो जाती है, बैलेंस नहीं रह पाता, तो उस टाइम मेरे इमोशंस ज़्यादा बाहर निकल कर आते हैं। और टाइम के रहते ये पता चला कि ये बैलेंस करना आ गया, सीख लिया, बट ये करंट का रीज़न मुझे नहीं पता चल रहा था कि करंट क्यों लगता है। अब आज की डेट में मैं ये जानती हूँ कि हाँ, करंट का रीज़न यही है कि आपकी जो एनर्जी है वो इम्बैलेंस हो रही है और एक एनर्जी बहुत ज़्यादा एक्सेस में है और उस एनर्जी को बैलेंस करने के लिए आपको इसको रिलीज़ करना है। तो या तो आप इसको रिलीज़ करके वेस्ट कर दो। अब यहाँ पे बहुत ध्यान देना कि जब एक्सेस में हमारे अंदर कोई एनर्जी बनती है तो हम दो तरीके से उस एनर्जी को यूज़ कर सकते हैं। या तो हम उस एनर्जी को, मीन्स बॉटल में पानी ज़्यादा भर गया तो उसको या तो गिराया जा सकता है सिंक में, या फिर उस पानी को प्लांट्स में या किसी और काम के लिए यूज़ किया जा सकता है। अब ये उस पर्सन के ऊपर है कि वो उस पानी को, उस एनर्जी को कैसे यूज़ कर रहा है। ठीक ऐसे ही ये हमारे ऊपर है कि वो जो एक्सेस एनर्जी हमारी बॉडी में क्रिएट हो गई है उसे हम कैसे यूटिलाइज़ करना चाहें या वेस्ट करना चाहें। बहुत सारे लोग ये जानते ही नहीं हैं कि उस एनर्जी को वो वेस्ट कर रहे हैं, तो ज़्यादातर ऐसे में वो ग्राउंडिंग करते हैं और उस एनर्जी को वो ग्राउंडिंग करके रिलीज़ करते हैं। लेकिन हमें उस एनर्जी को दोनों तरीके से रिलीज़ करना है। ग्राउंडिंग के साथ साथ हमें हीलिंग कर कर भी रिलीज़ करना है कि जिन लोगों के, जिन लोगों को हील होने की ज़रूरत है, हम उन लोगों को अपनी एनर्जी से हील कर सकें। एक और एक्सपीरियंस मेरे साथ अक्सर होता है, अभी भी होता है कि बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी बनने लग जाती है बॉडी में और उसका रीज़न मैं इतने टाइम से ढूँढने की कोशिश कर रही हूँ। मीन्स दो हज़ार पंद्रह से लेकर अब तक इस क्वेश्चन का आंसर मैं ढूंढ रही थी कि ऐसा क्यों होता है? क्योंकि इसकी वजह से मेरा बच्चा भी परेशान हो जाता है कई बार कि अचानक से उसने मुझे टच किया तो उसको बहुत तेज़ करंट लगता है। और स्कूल में टीचर्स ने भी सेम यही चीज़ फील की है कि अगर अचानक से वो आके टच करेंगे, सबके साथ ऐसा नहीं होता, ये अचानक होता है कि रोज़ रोज़ बार बार छुएंगे तो ऐसा होगा, ऐसा नहीं होता। लेकिन अचानक से अगर ऐसा होता है तो वो करंट लगता है। अब उसका रीज़न मुझे आज पता चला। यहाँ रीज़न बताने से पहले मैं क्लियर कर दूँ कि मुझे मेरे क्वेश्चन के आंसर्स मिल कहाँ से रहे हैं। एक बुक है लॉ ऑफ़ वन, जिसके बारे में मैं अपनी वीडियोस में बार बार बोल रही हूँ। इस बुक की कॉन्शियसनेस से कनेक्ट होने के बाद मुझे मेरे बहुत सारे क्वेश्चन के आंसर्स ऑटोमेटिकली मिल रहे हैं। इस बुक में जिस तरीके से उस कंटेंट को समझाया गया है तो बुक को पढ़ते वक्त अपने आप वो चैनलिंग होने लग जाती है कि अच्छा उसका रीज़न यहाँ है। और मैं सरप्राइज़ बिल्कुल भी नहीं हूँ, क्योंकि मैं जानती हूँ ये बुक हर उस पर्सन के पास पहुँचेगी। टाइम लग सकता है किसी के पास पहले, किसी के पास बाद में, लेकिन ये हर उस पर्सन के पास पहुँचेगी जो ट्रुथ को जानना चाहता है, जो डिवाइन में बिलीव करता है, जो लव एंड लाइट में बिलीव करता है, जो अपने आप को जानना चाहता है और जो परमात्मा को जैसे हैं वैसे जानना चाहता है। और जब उस पर्सन की कॉन्शियसनेस उतनी रेज हो जाएगी कि इस बुक की बातों को वो समझ पाए तो ये बुक अपने आप कनेक्ट करेगी। एक और एक्सपीरियंस मैंने इस बुक का किया है कि ये बुक फेजेस में कनेक्ट करती है। मीन्स कोई से कनेक्ट हो के उस बुक को अच्छे से एक बार में समझ ले ज़रूरी नहीं है। उस नॉलेज को वो अलग अलग टाइम पर अलग अलग तरीके से समझता है। क्योंकि मैं इस कॉन्शियसनेस से कनेक्टेड हूँ रिसेंट में और मैंने खुद ही एक्सपीरियंस किया है कि खुद मैं दिल से चाहती भी हूँ इस बुक से कनेक्ट रहना, लेकिन मुझे और किन्हीं कामों में इंगेज कर दिया जाता है। और तब मुझे ये रियलाइज़ हो जाता है कि ये कॉन्शियसनेस धीरे धीरे समझनी है।
ये नहीं कि एक ही रात में या दो रातों में पूरी बुक पढ़ डालनी है, नहीं। ये पढ़नी नहीं है, ये समझनी है। इसको आपकी लाइफ से को रिलेट करके देखना है कि आप क्या वास्तव में इस कॉन्शियसनेस से कनेक्टेड हैं। और जो लोग कनेक्टेड हैं उन्हें उनके बहुत सारे क्वेश्चन के आंसर्स इस बुक को पढ़ते पढ़ते मिल जाएंगे। और जो लोग उस कॉन्शियसनेस से कनेक्टेड नहीं हैं तो वो बीच में बार बार इस बुक को छोड़ेंगे और बार बार फिर इस बुक से कनेक्ट होंगे। चलिए अब एक्सपीरियंस बता देती हूँ कि जो बॉडी में करंट बनता है उसका रीज़न ये है कि आपके अंदर यूनिवर्सल एनर्जी इतनी ज़्यादा स्टोर हो गई है कि अब वो चाहती है कि उस एक्सेस एनर्जी को बॉडी से रिलीज़ करो, उसे यूटिलाइज़ करो और उसे healing के लिए यूज़ करो। और जब ये एक्सेस में एनर्जी बन जाती है, जो भी नीडी पीपल होता है, तब वो अपने आप आपकी तरफ अट्रैक्ट होता है और अनजाने में ही आपकी टच से, उसका टच होने पर उसकी पूरी जो बॉडी है वो हील हो जाती है, उसके चक्रास जो हैं वो हील हो जाते हैं। यहाँ पर मैं सभी एक्सपीरियंस एक साथ नहीं शेयर कर सकती, वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। मैं सिर्फ एक एक्सपीरियंस शेयर कर रही हूँ कि जिन टीचर्स को ये एक्सपीरियंस हुआ उनमें से जो एक टीचर हैं, उस टाइम जिस टाइम वो बहुत ज़्यादा पेन और सफरिंग में थी, वो अपने इस पेन और सफरिंग से निकलने की कोशिश कर रही थी और अनजाने में छुट्टी के टाइम उनका हाथ मेरे हाथ से टच हो गया और एकदम से उनको तेज़ इतना झटका लगा और उन्होंने बोला कि उषा, ये तुम तो सही में करंट मारती हो। तो मैंने कहा हाँ, मैं इसीलिए कहती हूँ कि भाई मुझे अचानक से मत छुआ करो, नॉर्मली बात किया करो, फिर कुछ काम है तो ठीक है, अदरवाइज़ ऐसे ये नहीं है कि आके तुम आके हाथ पकड़ रहे हो या मतलब टच करने की कोशिश कर रहे हो। तो वो टीचर जो हैं तो उनको लगा कि कहते हैं ऐसा क्यों है तुम्हारे साथ। तो जो फीमेल टीचर थी उनको बड़ा अजीब लगा कि ऐसा क्यों है। तो मैंने कहा मुझे भी नहीं पता, मैं भी इस क्वेश्चन का आंसर ढूंढ रही हूँ और आज मुझे उस क्वेश्चन का आंसर मिला है। उसका आंसर है कि क्योंकि वो उस टाइम नेगेटिव पोलैरिटी में थी, उनको healing की ज़रूरत थी और हर उस पर्सन को जिसको healing की ज़रूरत है, आप हीलर हैं, आपकी बॉडी में ज़्यादा एक्सेस में healing एनर्जी क्रिएट हो रही है या आप यूनिवर्स से रिसीव कर रहे हो, वो आपके अपने लिए नहीं कर रहे हो आप, क्योंकि आपको वो टास्क दिया गया है।
और आप भले ही अनजान हो उस healing ability से, लेकिन क्योंकि आप अपने सोल कॉन्ट्रैक्ट में लिखा के लेकर आए हो तो आप लोगों को हील करोगे ही करोगे। और जिस टाइम उन्होंने ये एक्सपीरियंस किया, उस टाइम वो बहुत पेन और सफरिंग में थी। उसके बाद ना जाने कितनी बार हम लोगों की बात हुई, हम लोग पास में भी बैठे। और क्योंकि पेपर वर्क के टाइम में होता ही है कि पेन देना, ये देना तो एक दूसरे से हैंड टू हैंड टच होते ही हैं। उसके बाद कभी उस टीचर को ऐसे कोई शौक नहीं लगा, कोई करंट या झटका नहीं लगा, तो उसी टाइम क्यों लगा? मेरे माइंड में भी यही क्वेश्चन था, उसी टाइम क्यों? और, और वो सेम वही मैं पर्सनल अपने बेटे के एक्सपीरियंस पर आती हूँ कि बेटा तो रोज़ ही है, उसको ना जाने कितनी बार मैं छूती हूँ, तब कभी नहीं लगता, लेकिन अचानक से ही क्यों? तो उसका रीज़न ये है कि जब भी भी सामने वाला लो vibration में जाएगा और वो हाई vibration की तरफ अट्रैक्ट होगा, और जैसे ही उसे वो हीलिंग की ज़रूरत पड़ेगी तो वो अपने आप सोल पहचान लेती है कि उसको हीलिंग कहाँ से मिल सकती है, तो वो उस पर्सन की तरफ अट्रैक्ट होगा ही होगा जिसके अंदर healing ability है। अगर आप लोगों के साथ भी ऐसा एक्सपीरियंस हो रहा है तो ये मान के चलो कि आपके अंदर healing ability है, और वो सिर्फ आपके अपने लिए नहीं है कि आप अपने आप को हील करो, क्योंकि मैं इस healing ability को सिर्फ अपने लिए हील किया, वो यूज़ किया करती थी अपने आप को हील करने के लिए, अपने चक्रास को बैलेंस करना, अपनी हीलिंग करना। अगर डेली यूज़ में जो भी प्रॉब्लम्स हैं तो उनके सॉल्यूशंस खुद ढूंढ कर उनकी, उनको हील करना, उन प्रॉब्लम्स को हील करना, दूसरों के साथ शेयर नहीं करना। नॉर्मली आदत नहीं है कि दूसरों के साथ मैं अपनी कोई प्रॉब्लम भी शेयर करूं। अब तो क्योंकि गाइडेंस मिल रही है तो मैं शेयर कर रही हूँ उन प्रॉब्लम और सॉल्यूशंस को। अदरवाइज़ नॉर्मली चाहे मैं कितनी भी प्रॉब्लम में हूँ, सामने वाला मेरे फेस को देख के ये कभी भी नहीं जान सकता कि हाँ ये पेन या सफरिंग में है। तो ये हीलर्स की खासियत होती है कि वो कभी भी अपना पेन या सफरिंग किसी को नहीं दिखाते। वो जानते हैं कि उनको अपने आप को कैसे हील करना है। वो जानते हैं कि सामने वाले को पेन हो रहा है तो इतना पेन वो कैसे बियर करेगा, और यही रीज़न है कि वो उनकी हेल्प करने के लिए सामने सामने आते हैं और अपनी हीलिंग से सामने वाले को हील करते हैं।
तो इस तरीके से अगर आपकी बॉडी में एक्सेस में हीलिंग पावर क्रिएट हो रही है या यूनिवर्स से रिसीव हो रही है तो आप उन लोगों की हेल्प कीजिए जो वास्तव में पेन में हैं, सफरिंग में हैं। वो चाह रहे हैं कि कोई उन्हें हील कर दे, लेकिन वो मेथड नहीं जानते, वो तरीका नहीं जानते। आप पहचान भी नहीं पाएंगे कि कैसे सिर्फ आपकी थॉट प्रोसेस से हीलिंग उनकी हो जाएगी। मीन्स ये नहीं कि आपको उनको टच करना है जाके, आप सिर्फ अपने माइंड में इंटेंशन इंटेंशन सेट कीजिए और वो हीलिंग प्रोसेस अपने थॉट लेवल पर कीजिए उस पर्सन के लिए। आप देखेंगे जब आप किसी पर्सन के लिए हीलिंग थॉट प्रोसेस लेकर आ रहे हैं, दिल से उसे हील करना चाह रहे हैं, तो आपके फिंगर्स के टिप्स से कुछ रिलीज़ हो रहा है। आप ये फील करेंगे कि हाँ कुछ हील हो रहा है। लेकिन ये हीलिंग देते वक्त आप डायरेक्ट हीलिंग नहीं करेंगे, आप यूनिवर्स की हेल्प लेंगे, आप परमात्मा की हेल्प लेंगे और उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि ये जितनी भी एक्सेस जो हीलिंग एनर्जी क्रिएट हुई है तो वो उस पर्सन तक जाए जिसको इस हीलिंग की ज़रूरत है। और जब हम किसी को हीलिंग देते हैं तो हमें वो इंटेंशन सेट करनी पड़ती है, उस पर्सन को विजुअल करना पड़ता है, उस प्रोसेस में उसे हीलिंग देना होता है। मीन्स हम अपनी विजुअलाइजेशन में उस पर्सन को हील कर रहे होते हैं। क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करोगे तो जो एक्सपीरियंस मैंने अपनी लाइफ में किए, जैसे अब मुझे रीज़न पता चल गया, कोशिश मैं यही करती हूँ कि इस एनर्जी को मैं इस तरीके से रिलीज़ करूँ, क्योंकि हम थॉट प्रोसेस में एक ही टाइम पर बहुत सारे लोगों को हील कर सकते हैं, लेकिन फिज़िकली हम ओनली सिंगल पर्सन को हील कर पाते हैं। अगर मास में लोग बहुत सैड मूड में बैठे हैं और आप विजुअलाइज कर कर अपनी healing ability से उन लोगों को हील कर रहे हैं, तो आप देखेंगे कि ऐसा कुछ हो जाएगा कि वो पूरा के पूरा ग्रुप एकदम से उस ग्रुप की एनर्जी चेंज हो जाएगी। और ये सिर्फ मैं कह रही हूँ इसलिए नहीं मानना, आप इसको करके देखना, क्योंकि मैं इन चीज़ों को करती हूँ, एक्सपीरियंस के बाद मैं ये बात कह रही हूँ और ये सालों के एक्सपीरियंस के बाद मैं आपसे शेयर कर रही हूँ, क्योंकि पहले ये मुझसे अनजाने में होता था, होता पहले भी था, पहले अनजाने में होता था। अब मैं इसको इन इंटेंसिटी के साथ इंटेंशन सेट कर कर करती हूँ कि हाँ मुझे इस पर्सन को हील करना है, इस पर्सन के लिए मैं अपनी हीलिंग पावर सेंड कर रही हूँ। और रिज़ल्ट बहुत अच्छे आते हैं। साथ ही साथ अंदर से खुशी मिलती है कि जिस सोल पर्पस के लिए इस अर्थ प्लेन पर मैं आई हूँ, मैं उसे पूरा कर पा रही हूँ। हालाँकि जब हम सोल पर्पस पूरा करते हैं तो उसे पूरा करना आसान नहीं है, बहुत सारे चैलेंजेस आपके सामने आएँगे। लेकिन क्योंकि आप वॉन्डरर्स हो, आप इसी काम के लिए चूज़ किए गए हो, ठीक वैसे ही जैसे डॉक्टर, टीचर एटसेट्रा को चूज़ किया जाता है, आपको भी चूज़ किया गया है इस काम के लिए। तो आप वो काम करोगे ही करोगे, चाहे अनजाने में करो चाहे जान के करो। अनजाने में करोगे तो उतना अच्छा नहीं हो पाएगा, जान के करोगे तो और ज़्यादा बहुत अच्छे से उस काम को कर पाओगे। मेनली ये जो एक्सपीरियंस है शेयर करने का रीज़न ये था, इस टाइम हमारी अर्थ को, अर्थ को मीन्स खाली मैं ग्राउंडिंग की बात नहीं कर रही हूँ, अर्थ के ऊपर अवेलेबल हर एक चीज़ की बात कर रही हूँ, चाहे वो लिविंग थिंग हो या नॉन लिविंग थिंग हो, सभी को हीलिंग की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और सबसे ज़्यादा ज़रूरत है अर्थ प्लेन को थ्रोट चक्रा के हीलिंग की। तो जितने भी हीलर्स हैं और मेरी इस वीडियो को सुन रहे हैं, तो आपसे मेरी हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है कि मदर अर्थ के थ्रोट चक्रा को, हार्ट चक्रा को हील कीजिए। जब मेडिटेशन करते हैं तो मदर अर्थ और इस मदर अर्थ के ऊपर और अंदर दोनों ही जगह जितनी भी थिंग्स, लिविंग थिंग्स या नॉन लिविंग थिंग्स अवेलेबल हैं, उन सभी को हीलिंग सेंड कीजिए। जितना ज़्यादा मदर अर्थ हील होगी, उतना ज़्यादा अर्थ प्लेन पर लाइफ इजी होगी, क्योंकि जो हीलर्स हैं उनके अंदर ये एबिलिटी ज़्यादा है। जब वो इंटेंशन सेट कर कर ये healing ability सेंड करते हैं तो मदर अर्थ तेज़ी से हील होती है। मदर अर्थ के ऊपर रहने वाले लिविंग बीइंग्स बहुत तेज़ी से हील होते हैं। एकदम से एनर्जी चेंज होती है और आसपास का आपका माहौल चेंज होने लग जाता है। मदर अर्थ हमसे हीलिंग मांग रही है, बल्कि मैं कहूँगी वो मांगती नहीं है, वो उनका काम तो देना है, लेकिन जैसे उनका काम देना है तो हमारा भी फ़र्ज़ बनता है कि हम उन्हें हील करें। जैसे एक माँ अपने बच्चे के लिए हर पल कुछ ना कुछ करती रहती है, लेकिन उस बच्चे का भी तो फ़र्ज़ बनता है कि वो अपनी माँ के लिए कुछ ऐसा कर दे कि उसकी माँ के होठों पर स्माइल आ जाए। ठीक ऐसे ही हम भी मदर अर्थ को हील करने के लिए ऐसे हीलिंग पावर्स को, थॉट्स को सेंड कर सकते हैं जो उन्हें अंदर से हील कर दें। और अपनी इस healing ability को यूटिलाइज़ करें, ना कि वेस्ट करें। और जितना हो सके ग्रुप में मेडिटेशन करें। ग्रुप में मेडिटेशन करने से जो vibration है वो बहुत तेज़ी से रेज़ होती हैं। और अगर फिज़िकली हैंड में हैंड पकड़ के ग्रुप में मेडिटेशन करते हैं तो वो और तेज़ी से वर्क करता है। और अगर ऐसा नहीं हो पा रहा है तो चाहे आप कितने भी दूर हैं, एक लिमिट टाइम पर, फिक्स टाइम पर आप एक ही साथ मेडिटेशन करके अपने मेडिटेशन में विजुअल कीजिए कि आपने एक दूसरे का हाथ पकड़ा हुआ है और आप एक साथ मिलकर इस अर्थ प्लेन को हील कर रहे हैं। मेरी आज की इस वीडियो में बस इतना ही। Thanks for watching. मेरी इस वीडियो को बहुत ध्यान से, प्यार से देखने के लिए, सुनने के लिए आप सभी का बहुत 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 धन्यवाद।